इस वक्त आपको हिमाचल पिर्देश के एक बड़ी खबर सरूबूर कराते हैं। हिमाचल पिर्देश में कॉंग्रेस ने उप्चुनाप के लिए विधान सवा उप्चुनाप के लिए अपनों उम्मीद्वारों की एक लिस्ट जारी की है। और इसमें तीन उम्मीद्वारों का नाम है सुजान पुर्विधान सवा सीट से कैप्टन रंजीस सिंगराना को कॉंगरेस ने टिकट दिया है गग्रेट से राकेश कालिया को कॉंगरेस न अपना पिरतियाशी बनाए चुनाब के मैदान में उता रहा है और कुटले हड से विवेक शर्मा को टिकट दिया गया है कॉंग्रेस की तरफ से छे सीटों में से तीन पर अपने उम्मीदवारों के नाम का एलान कर दिया गया है हिमाचल प्रदेश की राजनीत में दिल्चस पहलू लगातार सामने आते रहे गर्माती रही है हिमाचल प्रदेश की सियासत पिसले कई महिनों से इस चुनाब में तो और ज़्यादा गर्मा गई है जहां एक तरफ देश में एक नारा लग रहा है कि हम सरकार बनाएंगे बीजेपी के लोग कहरा है तो तीन सीटों पर कॉंग्रिस ने अपने उम्मीदबार उतार दी है सुजानपुर से कैपटन रंजी कुटले हर्स वीवेक शर्मा का नाम शामिला और गग्रेट से राकेश गालिया को टिकट दिया गया है पिर दीप ठाक और इस वक्त हमारे साथ जुटके हमारे विरो शिमला पिरदीप किस सरा से देखा जाए कॉंग्रेस के इन टिक्टों को कितनी मजबूत टक कर देखनों को मिलेगी लोग सबा अब इदान सबा चुनाब में इन सीटों पर बिल्कुल देखिए विधान सबा की छी सीटों पर उबचनाब होने हैं और उसके लिए अब कैंडेट गोशिद कॉंग्रेस पार्टी के तरफ से तीन सीटों पर किये गए हैं आला कि तीन सीटों पर अभी इंतजार है और लंबे समय से इंतजार किया जा रहा था कि कब कॉंग्रस पार्टी की टिकट पर अनॉंस होती है तो आज टिकट जो है तीन सीटों पर दे दी गई है और हम कह सकते हैं कि बहुत ही दिल्चस्प मुकाबला यह होने वाला है सुजानपूर बिधांसवा क्षेतर की बात करें जहां से राजिंदर राना बागी हुए कॉंग्रस पे इस बक्ट बीजेपी के कैंडिडेट हैं यहां से और उन्हेंने पूरों मुक्ष्यमत्री प्रफेसर कुलिक मार्दोमल को भी यहां से चुनाब हराया था और पिछली बार जब 2022 के बिधांसवा चुनाब हुए थे तो कैप्टन रंजीत राना यह भाजपा के कैंडिडेट है और राजिंदर राना से 399 बोर से हारे अभी जो है कुछ दो दिन पहले ही इन्होंने कॉंगर्स पार्टी को जोईन किया है दिनली में और आज इनको टिकट दिया गया है तो हम कह सकते हैं कि एक बार फिर से 2022 वाली सिती यानि आमने सामने यह दोनों उमिदवार होने वाले हैं कैप्टन रंजीत राना और यह क्यूंकि आर्मी बैक्डाउंड से आते हैं और सुजानपूर हलका एक ऐसा हलका पर सेना से जुड़े आर्मी से जुड़े सेनिक जो है वो बहुत सारे लोग पर रहते हैं पूर्व सेनिक बहां पर बड़ी संच्चा में रहते हैं तो एक दाओं इनके उपर कॉंगर्स पार्टी ने खेला है पिछली बार बेशक बाजपा ने खेला था तो अब हम कह सकते हैं कि काफी दिल्चास मुकाबला यहां पर होगा घ्र गरेट की अगर बात करें राकेश कालिया को टिकत दीया गया यह 2022 में अपना टिकत कटने से यानि English कॉंगरस बिधाइक भी रहे हैं यह था armour duy बड़े्ट सिर्टिन वालव में शामिल हो गयotte the और को उच्श प्रश नर्य कामीन चेतनिया शर्मा फ्रजपधा के केंड़ेर हैं और ज्श्च में पहले बिभेक- शर्मा को केंड़े क्यांसे बनाया जा सकता है आज उनके नामों का नाम का एलान हो गया है वो प्रचार में भी कुदे हुए हैं लगातार प्रचार कर रहे हैं मुख्यमंत्री भी उनकी सभाओं में जाते रहे हैं और ये कॉंग्रेस पार्टी के महातची वह बत्मान में और ये 2017 का प्लान जयने वाले हैं और एक और बात जो हम सुजानपूर की बात करें बहुत कमंतर रहा था हार जीत का और बिलकुल तस्वीर बिलकुल पलेट गई है जो पहले कौंग्रेस के मिद्राइब ऴॉब कांग्रेस की उचिकоеं यानि दोनों तों जो हैपनें सामने हैं तो और दोनों जो मिदवार हैं हम चैसकते हैं कि एक आर्मी बैक्राउंड से हैं उसे राजिंदराना वो लगतार यहां से चुनाव देते आए हैं तो ऐसे में यह मुकामला कासी तफ्स होने वाला है यहां जैसे अगर देखा जाए तो प्रफैसर प्रेगवादुमल की करीवियों में भी ग पूछना चाहूंगा कि राजिंदराना चाहे वो प्रेमकुमार धुमल का आश्यवाद ले रहे हैं उनसे मिल भी रहे हैं लेकिन कहीं न कहीं कारे करता हो मैं शायद वह भूल जाएं लेकिन कुछ कारे करता होते हैं कुछ समर्थोक होते हैं तो उनके दिल में उनके उनके में खलिश जरूर रहती है कि इन्हों ने हमारे नेता को हराया था नरेश चौहान जी भी हमारे साथ जुड़ गए हैं कॉंग्रेस नेता मुख्यमत्री के प्रधान मीडिया सलाकार है नमस्कार नरेश चौहान जी तीन उम्मीद्वारों का नाम आ चुका है तीन का बाकी है श कॉंग्रेस कई वर्षों से यही लोग कॉंग्रेस के नेता थे और इनमें जो कुछ किया प्रधेश की जनता के साथ पार्टी के साथ जो धोका किया उसके बाद जवाविष तोर पे कांग्रेस को एकड़म से चुनाओं में जाना पड़ा एक सर्वें के अधार पे अपने लेकिन इसमें जैसे कुछ चीज राकिश कालिया की बात करें और रंजीत रणा की बात करें तो ऐसा लग रहा है कि अगले दो टिक्टों में जैसे लाहौल इस्पृती से क्या रामडाल मारकंडा आ सकते हैं जो बीजेपी से कॉंग्रेस में लोग आ रहे हैं या उम्मिजत आ लेकर बड़े तरीके से दियान से लोगों से अपने कारह करता हों से बातकीत कर पुरा फीदेट लेकर ही टिकट टैक करें हैं अच्छे एक सवाल और है मेरा कि बीजेपी ने जब अपने ट्रिक्टों का ऐलान किया तो बीजेपी में लोगों में नाराजगी थी कारेकरता ह हैं जिन सीटों से लोगों को तरढ था बीजेपी ने अपने उम्मीदवारों को जो आपकी पार्टी से बागी होकर बीजेपी में चले गए थे तो उन्हों ने का कि इन को क्यों दे रहे हैं हम भी तो मेहनत करा हैं पार्टी के लिए अब कॉंग्रेस में कहीं कुछ कारे करता कुछ नेता इन शित्रों में ये कह दें कि भाई जो बीजेपी से कैंड़िट शामिल हुए हैं पार्टी में आप और किसी को भी तो आजमा सकते थे हैं आपर आपको यही मैं समझाने का प्रियास कर रहा हूँ कि इतना टाइम से चिकट को स्लेक्ट करने में क्यों लगा हैं हमारी लीडर्शिप ने पूरा प्रियास किया कि वहां पर बीजेपी और हमारी प्रस्तिकी अलग है बीजेपी ने जो ढोकेवाज लोग कॉंग्रस से गे जो दागी और दागी और दागी ओं को बना दिया अब हमारे जो नेता थे वह भाजपा से लड़ रहे थे हमें तो द्वारा से नए लोगों को देखना था इसी पूरे करम में जो है पूरा मोका दिया गया कि कैसे होगा जो बेस्ट होगा वही पार्टी आइकबार ने इसमें अब एक जो बार बार बीजेपी के नेता कहा रहे हैं कि एक जून को हम जवाब देंगे और चार जून को दो सरकारे बनेंगी एक केंद्र में और एक हिमाचल में इस पर आपकी क्या परती कि रहा है देखो ये तो परदेश की जनता पूछने वाली है इन छे लोगों से जन्होंने पार्टी को दोखा दिया और जिन लोगों ने उनको चुना था जनता ने उनको दोखा दिया किन कारणों से इनने पांच वर्ष के चुना गया था? क्यों आज ये दबारा चुनाओं में जा रहे हैं और किन प्रफ्थितियों में दबारा वोत मांगेंगे चुने गी सरकार को गिलाने का जो प्रयास किया कोई बहुत बड़ा काम किया देव भूमी का नाम बदनाम किया इन सब चीजों का जवाब बाजप्रा की लीडर्शिप को और इन छे लोगों को हिमाचल परदेश की जनता को देना है और जनता पूरे मोन में हैं कि देश के लिए एक मैसेज जाएगा हिमाचल परदेश से किस उर्कार पे यह ख्रीदों फरोकत की राजनीती देश के अंदर बंद करनी पड़े ये मैसेज हिमाचल परदेश से जाएगा जब चार तारीकों परिनाम आएंगे ये च्छे के च्छे लोग हिमाचल परदेश की जनता इनको हराएगा बहुत शुक्रिया नेरेश चौहान जी हमारे साथ जुड़ने के लिए कौंग्रेस नेता कौंग्रेस उपाद्यक्ष नेरेश चौहान जी ने कहा कि चार जून को जनता की तरफ से हिमाचल परदेश की जनता की तरफ से पूरे देश को एक संदेश दिया जाएगा बाकी तीन उम्मीद्वारों के नाम का ऐलान कॉंग्रेस की तरफ से कर दिया गया तीन उम्मीद्वारों का और इंतिजार है अगर प्रदीफ हमारे साथ जुड़े हुए हो तो प्रदीफ हम बात कर रहे थे कि क्या लगता आफ तीन सीटों पर बाकी तीन सीटों पर बिल्कु देखिए अभी भी जो तीन सीसे हैं जो बच्ची हैं जिन पर टिकट का एलान होना है धर्मशाला है बर्सर है हमीपूर में मुक्षमत्री के खिखिले में और लाहॉर्सपिती और यहां पर बेशेक मंथन किया जा रहा है पार्टी यही सोच रही है कि हम ऐसे कैंडि बेशेक्ट जैसे आपने भी अभी सवाल पूछा कि क्या डॉक्टर रामडाल मारकंडा को लिया जा सकता है तो यही अब सब के जहन में है कि इस तरह से दो लोगों को यहां पर बीजेपी से लिया गया है जी और हाउस्पिती में क्या मजबूत प्रक्याशी अगर कॉंगर प्रक्याशी तलाशा जा रहा है तो इन तीन सीटों पर भी कॉंगर्स पार्टी यही कोशिश कर रही है चुंकि बार-बार यह कॉंगर्स की तरफ से बात दोराई जा रही है कि हमें बहुमत के लिए केबल एक सीज़ चाहिए यानि चौतिस हमारे पास है एक हमें और चाहिए लेकिन कोशिज कॉंगर्स की है कि मैक्सिनम सीटे हम जीते हैं उसी से एक स्थिर सरकार प्रदेश को मिल पाएगी तो उसमें कितना सफल कॉंगर्स पार्टी होती है किसमें मलबोत प्रत्याशी दिये जाते हैं पार्टी की तरफ से तो यह सारी बाते अब देखने की होगी और अजिस तरह से एक सूचिया जाई है अभियाला की लोकसावा की भी दो सीचे हैं आमीरपूर और कांगरा संस्यक्षेतर तो वहां से भी अभी उमिरवार दिये जाने हैं और जो बाकी दो उमिरवार दिये हैं वो लगातार परचार पर उतरे हैं हमने आज भी देखा मुक्षमंत्री कुद विनोज सुल्टानपूरी के परचार में उतरे बगाईदा हेलिकॉप्टर लेकर डोडरा कवार जो सबसे दुर्गम क्षेतर है शिम्ला का जो बर्सपारी में शेष शिम्ला से कट जाता है चार पांच-पांच महीने के लिए मैं बहुत संक्षित करिया कि जब एक बात हो रही थी जब बगावत होई विदायकों की तो उस वक्ते मुक्षमंत्री ने प्रेस कांफरेंस की तो उन्हों किस्ट पास बगतियानी कांग्रस पार्टी के पास सबसे बड़ी चुनौती है सबकार को बचाना तो ऐसे में कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाया जाएगा पार्टी की तरब से जो गलत ऑस्था रहा है और बात में पार्टी को दुखा खाना पढ़े या फिर पार्टी बैस् वियुआ다 बिल्कुल हिमाचल के अत्वार से विधान सभा बहुत महत्पूर्ण हो गया इस चार सीटों की लोग सभा के लाव बहुत एहम बात आप आपने बहुत शुक्रिया प्रदीप इस पूरी जानकारी के लिए कि हिमाचल प्रदेश की छे सीटों पर जो प्षणावना वहां सरका बशाने की बात हो रही है यह सरकार में भूमी का नवा सकते हैं चार सीटें केंद्री के सरकार में चाहे किसी पार्टी की सरकार बने लेकिन हिमाचल में तो बहुत कुछ निर्भर चल करता है इन 6 सीटों पर और इस वक्त एक और बड़ी खबर दिली से कल केंद्रे राजा पड़ेरम से कल शाम तक या राथ तक सामने आ जाएं तो यहांग बहत रहों यह केंद्री चुनाब संहिती की कल दिली राजा पडिल हमारे साथ है राजा क्या उम्मीद करें कि कल भाकी के उम्मीदवारों के नाम का ऐलान भी कर दिया जाएगा कॉंग्रेस की तरफ से या सिर्फ चर्चा होगी कल बिल्कु देखिए कल सुबह कॉंग्रेस चुनाव समीद्वी की बड़ी बैठा चाहे हिमाचल की दो बच्ची वी सीटें और हरियाना की एक बच्ची वी सीटों को लेकर पूरा मन्थन होगा जो जानकारी है कि इस मन्थन के बाद हिमाचल जो कॉंग्रेस के दो मिदवारों क जो सुची है वो देखने कुमिल सकती है पर यह बड़ा मन्थन है क्योंकि लगातार हिमाचल के मुख्य मंत्री दिल्ली दोरे पर हैं ऐसे में कल कॉंग्रेस की राष्ट्या देक्स मलिकार जिन खड़गे सोनिया गांदी और तमाम जो हिमाचल के बड़े नेता है कि राजा पूरी जानकारी के